एक बात नहीं समझ आई मेरे, सारे नेता कहते कि जरा जानकारी हो जाए, सर जनगणना आ जाए तो देखूं। मैं तो नेता नहीं, नेता तो ये कहता मैं दिन भर घूमता हूं, समाज की नब्ज मुझे पता है। लोधी जी आप भी सुनिए ध्यान से, ठीक? आप कागज देख के जानोगे सबसे पिछड़ा कौन है जिसके घर आज तक धूप नहीं पहुंची? कागज देख जानोगे तो आप काहे के नेता घर बैठो यार, फिर आप नेता नहीं है, आप डीलर हो सकते हैं, नेता नहीं हो सकते। क्या यह सच नहीं कि इस देश में पिछड़ों की और दलितों की जो असंख्य जातियां हैं, उपजातियां हैं, उनमें से किसी भी राज्य में कहीं ले लीजिए, कोई ले लीजिए, किसी भी स्थिति में राजनीतिक सत्ता, पॉलिटिकल पावर केवल दो या तीन, चार, पांच मैक्सिमम जातियां होंगी जिनके हिस्से में रही अब तक इतने सात दशक में। ऐसा क्यों हुआ? नहीं होना चाहिए। ये पाप है, ये पाप था, ये पाप है और ये पाप रहेगा। उत्तर प्रदेश देख लीजिए, बिहार देख लीजिए, राजस्थान देख लीजिए, उड़ीसा देख लीजिए, कहीं चले जाइए, तमिलनाडु चले जाइए, करुणानिधि का परिवार। जातियों में ऐसा ऐसा भाव क्यों नहीं रखा जातियों ने कि भाई हम काफी देर भोग लिए राज, अब तुम आओ, फिर तुम एक समय तक रहो, फिर तीसरा आए, ताकि इंपावरमेंट जो है वो सबका होता चले। बोले ना, कुर्सी पर हम ही रहेंगे, बाकी बतासा तुम सबको बंटवाएंगे। क्यों भाई बतासा क्यों बंटवाएंगे? लड्डू क्यों नहीं खाए वो? वो खुद क्यों नहीं कुर्सी पर बैठे? खुद क्यों नहीं कुर्सी पर बैठे? ये बड़ा सवाल नहीं है क्या? उत्तर प्रदेश में वाल्मीकि समाज ये सवाल नहीं पूछे। लोधी साहब, आप तो ओबीसी के संगठन चलाते हो, जाति की समझ रखते हो, और ओबीसी में मैं बीस जातियां गिना दूं, बीस, जिनके घर में कोई रोशनदानी नहीं लगा सियासत का, वो केवल जिंदाबाद मुर्दाबाद करने के लिए हैं। बिहार में एक नीतीश जी, एक लालू जी, बस दो ही ना, दो ही जातियां हैं ना रिप्रेजेंटेटिव, दो ही जातियां हैं पूरे बिहार में, पिछड़ों में, दलितों में मिला के, और जीतन राम मांझी तीन मान लो, रामविलास अब तो रहे नहीं, ठीक ना, बस उतने हैं, यही चार जातियां हैं। और जो चार हजार जातियां पीछे खड़ी वो कब आगे आएंगी?
इसके लिए मन बड़ा होना चाहिए। मैं मैं तो इस पक्ष में हूँ कि जातिगत जनगणना होनी चाहिए, इसमें किसी को आपत्ति क्यों हो? संख्या पता लग जाए, इसमें क्या आपत्ति है? ये अच्छी चीज़ है। लेकिन फिर भी मैं कहूँगा, संख्या पता लग जाने के बाद भी अशोक यादव जी, एकेश लोधी जी, चितरंजन जी, रत्नाकर और अशोक और मनीष पांडे, सबसे कहूंगा, जब तक नेताओं का अभी सत्ता पर अलग अलग स्थानों पर जिनके पास ताकत है उनका मन बड़ा नहीं होगा, लोधी जी लिख लीजिए मेरी बात, है, उन रिपोर्टों से भी कुछ हासिल नहीं होगा। वानप्रस्थ जाने के मन मन बनाया है क्या किसी ने कि भाई ठीक है हम छोड़ देंगे राजपाट, हम पीछे वाले को ले आएँगे? कोई कह रहा है ऐसा? कोई कर करेगा ऐसा? बताओ। नहीं ना। अभी राज राजू भैया से कहेंगे तुम आप टिकट न लो, बहुत लड़ाई लिए, मान जाएँगे? नहीं ना, नहीं मानेंगे ना लोधी साहब, नहीं मानेंगे। वो कहेंगे हम निर्दलीय लड़ेंगे, लेकिन लड़ेंगे जरूर। क्या? क्यों भाई? और जातियाँ नहीं हैं। आप, मैंने एक उदाहरण लिया, उदाहरण में मैं नाम लेके जाना नहीं चाहता, देखो आपको समझाने के लिए एक उदाहरण दे दिया। क्या उनका तो एम्पावरमेंट हो चुका कि कुछ बचा है? नहीं ना, सब कुछ रह लिया, गवर्नर, केंद्रीय, ये मुख्यमंत्री, राज्य में मंत्री, सांसद, विधायक, सब हो लिया, कुछ बचा तो नहीं है? एकेश जी कुछ बचा है? नहीं ना। अब तो प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, दो ही कुर्सी बची थी, ठीक, छोड़ सकते हैं? अशोक यादव के परिवार में कोई छोड़ सकता है? बताइए, इनसे पूछिए। नहीं, लट्ठम लट्ठा हो जाएगी, रिपोर्ट में माचिस लग जाएगी, लेकिन मानेंगे नहीं। सच्ची बात करो ना, चूँकि मन बड़ा नहीं है नेताओं का, मैं दूसरे ढंग से इस बात को कहता हूं जो आप लोग नहीं कह पाओगे, आपके अंदर साहस नहीं आएगा। चूँकि भारत में जाति के नेताओं का मन बहुत छोटे हैं, इसलिए जातिगत जनगणना होनी चाहिए। आपके मन बड़े होते तो जनगणना की जरूरत ही नहीं थी जाति की। फिर हर हर आदमी को मंच पर आसन मिल चुका होता बारी बारी। रोटेशन क्यों नहीं है भाई? अनंत काल तक एक ही रहेगा, बाकी जातियाँ झुंझुना बजाएँगी, पालकी उठाएँगी आपकी। लोग, एकेश लोधी जी, बड़ा कठिन सवाल मैंने खड़ा कर दिया है, है ना? हम बड़े से बड़े होते जा रहे, पीछे जो नंगा खड़ा है उसके लिए कुर्सी देने को तैयार नहीं। भाषण धुआंधार दिए जा रहे हैं, भाषण में बिल्कुल हिमालय हिलाए दे रहे हैं।
ये तो बौद्धिक बेईमानी है ना मित्र। आप मुझे बताइए ना, हिंदी हार्टलैंड के दो सबसे बड़े राज्यों की मैंने बात कही जहां जाति चेतना बाकी भारत से ज्यादा है, उत्तर प्रदेश और बिहार। लालू जी, नीतीश जी, मुलायम सिंह जी, मायावती जी, चार। कल्याण सिंह जी को जोड़ लो पांच। गलत तो नहीं कह रहा भैया यादव जी? ना ना, पिछले पचास साठ साल का यही गुणागणित है। इसलिए मैं कहता हूं दरवाजा खोलिए, मन बड़ा करिए, जनगणना हो जाए, क्या दिक्कत है? जनगणना में छुपाना क्या है? मैं समझ नहीं पाता भारतीय जनता पार्टी उसमें डिफेंसिव क्यों होती, क्या छुपाना चाहते हैं आप? जो सबको मालूम है वो कागज पे आ जाएगा, इतनी सी तो बात है। कुछ भला होगा और नहीं भी भला होगा तो इससे बुरा क्या होगा जो अब है। मुझसे कहा जाता है कि देश में सात हजार, आठ हजार, दस हजार, सुशील मोदी कह रहे थे छियालीस लाख, भगवान जाने वो कहां से लाया आंकड़ा। क्या इतनी जातियां हैं? मैं पिछले सत्तर साल का भारत का राजनीतिक मानचित्र देखता हूं तो कितनी जातियों का वर्चस्व रहा है? कुल सौ भी नहीं होंगी, ठीक ना? तो बाकी सब तो पीछे बैठे हैं, मैदान से बाहर। सबको मैदान में लाना चाहिए, सबको अवसर मिलना चाहिए। जातिगत जनगणना हो जाए अच्छी बात है, लेकिन फिर भी जिनको देना है अपने हाथ से, उनका हाथ तो खुलना चाहिए देने के लिए। हाथ ही नहीं खुलेगा तो क्या देंगे? और मैं इस बात से सहमत नहीं कि द्रौपदी मुर्मू के बनाने से क्या हुआ। उस वर्ग से जाके पूछिए उस वर्ग को कैसा लगा। एक तो वो वर्ग, ऊपर से महिला, ये अच्छी बात है, होना चाहिए। कभी सोचा होगा उन्होंने? नहीं। परिवारवाद के चौखट से सामाजिक न्याय को बाहर निकालना होगा। सामाजिक न्याय अगर परिवारवाद की चौखट का बंधक हो जाएगा तो वो अपने वास्तविक अर्थों तक नहीं पहुंचेगा। ये लिख लीजिए। अशोक यादव जी, बात कड़वी है लेकिन आपके लिए भी है और चितरंजन बाबू के लिए भी, रत्नाकर जी सब और मनीष के लिए, सबके लिए है। बात कड़वी है बाबू, हम जानते हैं, लेकिन है। बुखार जब तेज हो तो गोली कड़वी खानी पड़ती है। सामाजिक न्याय की आग की लड़ाई तब पूरी होगी जब परिवारवाद के चक्रव्यूह से बाहर खड़ा हो जाएगा जाके।
नहीं, नहीं मानते। एक सीट है फर्रुखाबाद में, मोहम्मदाबाद, अगर मैं सही याद कर रहा हूं, कैसा सामाजिक न्याय हुआ यादव जी? देखो क्या सोलह चुनाव हुए लोधी जी वहां अब तक, कितने? सोलह विधानसभा के, उसमें तेरह में बाप बेटा नाती पोता ही लड़े। क्या वो भी सामाजिक न्याय के नाम पर है? बताओ भैया, अब इसके बाद क्या कह, कुछ बचा कहने को? अरे उनके ही वर्ग में कोई दूसरा नहीं मिला। सोलह में तेरह चुनाव रत्नाकर बाबू एक ही परिवार ने लड़ लिए, पिता पुत्र नाती पोता। क्या? और किस नाम पर? सामाजिक न्याय। यादव जी समझ रहे हैं ना आप? मैं मैं कहना मैं कहता था कि ये सामाजिक न्याय नहीं है, ये सामाजिक न्याय के नाम पर छलावा है। मैं जातियों को नाम लेकर उल्लेख नहीं करना चाहता, आप लोग मुझसे ज्यादा जानते हो। वो कहां है? अगर उनका कोई एमपी एमएलए बन भी गया तो उसको भूमिका नहीं दी किसी पार्टी ने महत्वपूर्ण। अगर बन भी गया गलती से किसी समीकरण के तहत तो भूमिका नहीं दी। लोकतंत्र को विस्तारित करिए, उसको बंधनों बंधन से मुक्त करिए, पांव में बेड़ियां मत डालिए परिवार की। कितना बड़ा दलित समुदाय है देश उत्तर प्रदेश का, है कि नहीं है? है ना। चार बार मुख्यमंत्री मायावती जी नहीं, कभी ऐसा प्रयोग हो जाता कि किसी दूसरे को बना देती अपने आशीर्वाद से, हाथ पकड़ के बैठाल देती किसी वाल्मीकि के लड़के को, तो ज्यादा बेहतर नहीं होता है लोधी जी? समाज और ज्यादा विस्तारित नहीं होता, इंपावरमेंट और ज्यादा नहीं होता नीचे तक। अगर सत्ता एक घर से दूसरे घर ही घूमे घूमती रहेगी, वही चार छह आठ बड़े घर, क्या पंजाब में वर्षों तक क्या हुआ? बादल और अमरिंदर, बादल और अमरिंदर, उसी में सामाजिक न्याय, राष्ट्रवाद, लोकतंत्र, साम्यवाद, समाजवाद सब ध्वस्त हो गया है ना, हुआ ना। राजस्थान, अशोक गहलोत, वसुंधरा राजे, पच्चीस साल हो गए। कितने? पच्चीस साल। ये सामाजिक न्याय है? अशोक गहलोत वर्सेस वसुंधरा राजे, पांच साल वो, पांच साल वो। लोधी साहब, ये सामाजिक न्याय है? ऐसे सामाजिक न्याय को मेरा प्रणाम। हम ऐसे सामाजिक न्याय को चिमटे से भी नहीं छुएंगे, चाहे आप लोग अनशन करो, हम चिमटे से नहीं छुएंगे।
सामाजिक न्याय वो है जो परिवार की बेड़ियों से बाहर जाए। ये सूर्य की तरह होना चाहिए जिसकी रोशनी में भेदभाव नहीं हो। तब हम कह सकते हैं कि हम उन पुरखों की भावनाओं का सम्मान कर रहे हैं जिन्होंने सामाजिक न्याय की लड़ाई लड़ी इस देश में। हम अपने अपने परिवार की लड़ाई को सामाजिक न्याय की लड़ाई का नाम दें, ये शोभा नहीं देता किसी दल को। सच्चाई क्या है? हम अपने परिवार की व्यक्तिगत लड़ाई को सामाजिक न्याय का नाम दे देते हैं। क्या अभी लोधी लोधी एकेश लोधी जी को मान लीजिए इस संगठन से हटा दिया जाए, ओबीसी महासभा के अध्यक्ष पद से, तो ये अगर उस कहेंगे अग्निहोत्री जी ये खबर चला दो कि भारत भर के पिछड़ों के ऊपर हमला, तो मैं कैसे चला दूंगा? अरे आप हटाए गए कुर्सी से, पिछड़ों पर हमला कैसे हो गया? लोधी साहब समझना पड़ेगा ना क्यों हटाए गए। नहीं, इससे बड़ा नुकसान होता है जब हम व्यक्ति को ही समाज का पर्याय मान लेते हैं। समाज बड़ी चीज है, व्यक्ति छोटा होता है। किसी व्यक्ति को समाज का पर्याय मत मानिए। मैं कहूंगा भारत के समाज से, आप हैं तो व्यक्ति है, आप अपना आशीर्वाद पीछे हटा लेंगे, व्यक्ति जमीन पर आ जाएगा। ये ताकत जनता को समझनी होगी, पिछड़ों को समझनी होगी, दलितों को समझनी होगी, तब जाके भारत में आप मानकर चलिए सही मायने में समाजवाद, वो सामाजिक न्याय की अवधारणा स्थापित होगी लोधी साहब। वरना तो यही होता रहेगा, कभी एक्स के पास सत्ता, कभी वाई के पास सत्ता। तू मेरा ख्याल रख, मैं तेरा ख्याल रखूं। धन्यवाद।